अगर आज़ा आए पर इस वार जो एकादस्री आ रही है आज आए जानते है इसका महत नहीं दि एकादस्री मुखद भगवान हर विष्णु भगवान के निमिति की जाती है तथा सभी पापों को तथा सभी दोश्यों से मुक्त होने के लिए घ्ली देखता है त्था जितने वी तिर्थ यात्रा अपने की ह thया को फल फल के लिए एकादस्री का ब्रत किया जाता है और अनेक प्रकार जएका डसी का व्रित किया जाता है और साल भर में चुव satu-डसी कहीं गई है और किषने ऐसका जाना से जाना है लोग जैसे कसीí कर सित्ठी प्राप्ति में लोग महत्व कहा गया है उसी प्रकार यव स्थना को प्रकार दर्ख्ष स्टॉव्स तथा अन्यक प्रकार के पुन्य को देने वाला कहा गया है तथा इस एकादसी में एक तरवार्थ शिद्धी योग तथा एक सिद्धी योग बन रहा है इस योग में घगवान में हरी divष्ण भगवान का पूजन करकरके एकादसी का व्रत करने पर सभी पापों से मुक्ति मिलती है तदहां समस्त चिर्षी आत्राव के फल को प्राप्त अपन कर सकते हैं इस एकादसी के व्रत के दिन भगवान हरी विश्न भगवान का पूजन करें उन्हें भोग लगाएं और एकादसी का व्रत करकर के अनेक प्र ब्रह्म मुरत में उड़कर के भगवान हरिविष्ण भगवान का पूजन करना चाहिए और कहा जाता अजाय कादसी कावरत करने से अश्वमेर यग्जी के फल की प्राप्ती होती है उसके बराबर ही फल से प्राप्त होता है